Lord Krishna Naman Lord Krishna Naman to all of you my all sweet dear student प्यारे विद्यार्थियों, आज हम हमारा केमिस्ट्री का नया चैप्टर है कोल एंड पेट्रोलियम जिसका अध्ययन करेंगे, ठीक है? और सबसे पहले इस चैप्टर में हम टर्म टू रिमेंबर के बारे में बात करेंगे, जिसमें मिनरल है फ्रैक्शनल डिस्टलाइजेशन है ऑफ़ शोर ड्रिलिंग है एनर्जी क्राइसिस है, ठीक है? तो हम यहाँ पे आपको थोड़ा सा जनरल नॉलेज के बारे में भी बताएँगे कि क्या क्या कोल और पेट्रोलियम में है, किस टाइप से है, ठीक है? तो चलो, सबसे पहले दोनों ही ईंधन हैं। क्या है? ईंधन, फ्यूल। वह पदार्थ जो आ, हवा में जलकर बगैर अनावश्यक उत्पाद के ऊष्मा उत्पन्न करता है, ईंधन कहलाता है। मतलब वह पदार्थ जो एयर में जलता है और कोई उत्पाद नहीं निकलता, केवल इसमें आस निकलता है, यानी राख निकलता है थोड़ा सा, और ऊष्मा उत्पन्न करता है। क्या उत्पन्न करते हैं? ऊष्मा उत्पन्न करते हैं, ठीक है, ईंधन कहलाता है। अब हमें कैसे पता चलेगा कि कौन से ईंधन अच्छे हैं, कौन से ईंधन अच्छे नहीं हैं? तो सबसे पहले तो आपका ईंधन सस्ता होना चाहिए, आसानी से उपलब्ध होना चाहिए, उसका ऊष्मीय मान यानी कि हीट वैल्यू जो है आ, वो ज़्यादा होनी चाहिए, उसका परिवहन ट्रांसपोर्ट अच्छे से हो जाना चाहिए, एक जगह से दूसरी जगह जाने में कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। उसका जो जलने का टेम्परेचर है यानी कि प्रज्वलन जो ताप है वह निम्न होना चाहिए, कम टेम्परेचर पर ही जल जाए, पता चले कि जलाने के लिए एक अलग टेम्परेचर चाहिए, है ना, ऐसा ना हो। ईंधन का ऊष्मीय मान क्या होता है? ईंधन का ऊष्मीय मान कैसे, कैलोरिफिक वैल्यू वगैरह आप पढ़ते हैं तो कैसे पता करें? किसी फ्यूल का ऊष्मीय मान हीट की वह मात्रा है जो फ्यूल के एक ग्राम को वायु में या ऑक्सीजन में पूर्णतः जलाने पर प्राप्त होता है। यानी कि अगर हम फ्यूल एक ग्राम फ्यूल को पूरी तरह से जला दें तो जो हमें वैल्यू मिलेगी वह क्या है? ऊष्मीय मान है। क्या है? ऊष्मीय मान है। अब अगर हम आ, फ्यूल का क्लासिफिकेशन करें, क्लासिफिकेशन अगर फ्यूल का करते हैं तो उसमें डिफरेंट डिफरेंट फ्यूल आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि कोयला है, ठीक है, हम पढ़ेंगे अपने चैप्टर में कोयला है, आ, कोयले में भी आपका पीट कोयला है, लिग्नाइट कोयला है, है ना, बिटुमिनस कोयला है, एंथ्राइस एंथ्रासाइट कोयला है, तो ये अलग अलग तरह के कोयले हैं। फिर पेट्रोलियम आ जाता है, है ना, और उसके बाद प्राकृतिक गैस आ जाती है, गैस ईंधन आ जाता है, है ना, गोबर गैस, प्रोड्यूसर गैस, ये सब आपके जो है ईंधन है। कोल एंड पेट्रोलियम चैप्टर में ही इसे रिकवर करेंगे।
अब पेट्रोलियम है क्या? हाइड्रोकार्बन प्रोडक्ट होते हैं पेट्रोलियम, ठीक है। हम गहराई से समझेंगे इस चैप्टर को, ठीक है, इसीलिए हम आपको थोड़ा डीप में ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। तो चलो पहले हम कोयला के बारे में बात कर लेते हैं। कोयला कैसे कलर का होता है, आप जल्दी से हमें बताओ, कोयला कैसे कलर का होता है? ब्लैक ना, कभी कभी ब्राउन, चलो देख लो अपने हिसाब से। कार्बन की मात्रा के आधार पर कोयला चार प्रकार के होते हैं। कार्बन की मात्रा के आधार पर कोयला कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के होते हैं। प्यारे विद्यार्थियों, कोयला चार प्रकार के होते हैं। पीट कोयला, लिग्नाइट कोयला, सबसे नंबर वन पे कौन सा था? पीट कोयला। नंबर सेकंड पे लिग्नाइट कोयला, बिटुमिनस कोयला, एंथ्रासाइट कोयला। पीट कोयला क्या है इसके बारे में आपको बताऊंगा। इसमें कार्बन की मात्रा 50 परसेंट से सात साठ परसेंट तक होती है। इसे जलाने पर अधिक राख और धुआं निकलता है। यह सबसे घटिया क्वालिटी यानी कि निम्न क्वालिटी का कोयला होता है। प्यारे विद्यार्थियों, पीट कोयला जो है सबसे निम्न क्वालिटी का कोयला होता है, ठीक है। अब हम बात करेंगे लिग्नाइट कोयला के बारे में। इसमें पैंसठ परसेंट से सत्तर परसेंट तक कार्बन होता है और इसका रंग भूरा होता है। कैसा होता है? भूरा रंग का होता है। इसमें जलवाष्प सबसे ज्यादा होता है। क्या ज्यादा होता है? जलवाष्प। तो पहले नंबर पे आपने बात की पीट कोयला की, दूसरे नंबर पे बात की आपने लिग्नाइट कोयला की, ठीक है। अब हम बात करेंगे बिटुमिनस कोयला क्या होता है। बिटुमिनस कोयला मुलायम कोयला होता है, सॉफ्ट होता है। इसका उपयोग घरेलू कार्यों में बहुत ज्यादा होता है, घरों में, घरों में बहुत ज्यादा होता है ये। इसमें कार्बन की मात्रा 70 परसेंट से पचासी परसेंट तक होती है। इसमें कार्बन की मात्रा 70 परसेंट से पचासी परसेंट तक होती है, ठीक है स्टूडेंट्स। चलो चौथा कोयला कौन सा है? एंथ्रासाइट कोयला। कौन सा है? एंथ्रासाइट कोयला। यह कोयला की सबसे उच्चतम कोटि है। कैसी कोटि है? सबसे उच्चतम कोटि है। इसमें कार्बन की मात्रा पचासी परसेंट से अधिक रहती है। Anthracite is the best coal. सबसे बेस्ट आपसे पूछा जाए कौन सा कोयल है तो आप बताएंगे एंथ्रासाइट है, ठीक है प्यारे विद्यार्थियों।